तो इस वीडियो में Pixahwk में जो hexacopter होता है तो उसका programming setup किस प्रकार से किया जाता है और ESC calibration किस प्रकार से किया जाता है, तो इन दोनों को इसमें कवर किए हुए हैं। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। mission planner open करने के बाद आप यहाँ पे राइट साइड के कोने में कनेक्ट को क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इस प्रकार से आपका ड्रोन इसमें कनेक्ट हो जाएगा यूएस। इसके बाद क्या करना है कि दोबारा से यहाँ पे डिस्कनेक्ट कर देना है, सेटअप में जाना है, इंस्टॉल फर्मवेयर। अब हम इस पे hexacopter पे क्लिक करके यस करेंगे। यस करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं Pixahwk 1 लिखा रहेगा। इसके बाद अपलोड फर्मवेयर कर देंगे। कुछ समय वेट करने के बाद यहाँ आपके कंप्यूटर में नेट कनेक्ट रहना चाहिए। इसके बाद ये अपलोड होगा, ये जो फर्मवेयर hexacopter का कर रहे हैं। तो इस वीडियो में इन दोनों टॉपिक को कवर करेंगे। लास्ट में आपको बताएंगे कि ये सी calibration किस प्रकार से किया जाता है। तो यहाँ पे अपलोडिंग हो चुका है। अब राइट साइड के कोने में कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद इस प्रकार से थोड़ा टाइम लगेगा। इसके बाद कनेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आएंगे सेटअप में। सेटअप में सबसे पहले फ्रेम टाइप को सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि पहले मेरा क्वाड कॉप्टर था तो क्वाड कॉप्टर पे सेलेक्ट किए थे, अब हम hexacopter पे सेलेक्ट करेंगे। और मेरा क्रॉस यानी एक्स आर्म है तो <clears throat> ऊपर वाला जो है वो प्लस वाला है और नीचे वाला एक्स आर्म है, तो इस नीचे वाले पे क्लिक रहने देंगे। इसके बाद Accel calibration आता है, तो Accel calibration आप कर लीजिएगा। इसके बाद compass calibration, वैसे इसमें कोई अलग से ज़रूरत नहीं है, जैसे कि आप क्वाड कॉप्टर से hexacopter में चेंज किए हों तो मैंने तो ये दोबारा से नहीं किए हैं। यदि आपका ज़रूरत है तो उसमें आप ये radio calibration, compass calibration और Accel calibration कर सकते हैं। ये तो, तो ये किस प्रकार से किया जाता है इस पर पीछे वीडियो बनाए हुए हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वहां से जा कर के देख सकते हैं। तो hexacopter करने के बाद यहाँ पे मोटर टेस्ट पे आ जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि छः मोटर का यहाँ पे टेस्टिंग के लिए दिखाने लगा है, यानी कि मेरा hexacopter ये हो चुका है। यदि ये शो नहीं हो रहा है तो आप एक बारी डिस्कनेक्ट करके दोबारा से बोर्ड को कनेक्ट करिए तो आपका ये शो होने लगेगा। तो जैसे कि ऐसे ही calibration कर लेना है। इसके बाद आपको बता देता हूँ कि इसमें ESC calibration भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि क्वाड कॉप्टर से hexacopter में बना रहे हैं। तो मेरा यहाँ पे डी शॉट का ESC है टाइप मेरा, तो डी शॉट 300 पे मैं किया हुआ हूँ। यदि आपका नॉर्मल ESC है तो नॉर्मल कर लीजिए, या फिर वन शॉट का है तो वन शॉट आप इसमें करके और सेलेक्ट कर लेंगे। और इसका वैल्यू कुछ पीछे वीडियो में बताए हुए हैं। अब यहाँ पे क्या करना है कि यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद अपना टाइप और यहाँ पे एक कैलिब्रेट ई एस पे क्लिक कर देना है। जब ही ये क्लिक करने के बाद अपने बैटरी, यदि आप अपने ड्रोन में लगाए हैं तो बैटरी और डेटा केबल दोनों रिमूव कर दीजिए और जस्ट रिमूव करने के बाद दोबारा से आप उसमें प्लग इन करिए बैटरी को। केबल नहीं लगाना है, बैटरी को लगाना है। तो आपका ब्लू, नीला और ग्रीन कलर का जलने लगेगा इस प्रकार से लाइट। इसके बाद आप सेफ्टी स्विच को प्रेस करिए। प्रेस करने के बाद ये पूरा बीप इसमें जलेगा, बजेगा। तो बीप बजने के बाद दोबारा से बैटरी को निकाल देना है और दोबारा से रीस्टार्ट करना है। अब हम केबल को भी लगा करके और डायरेक्टली अब इसमें चेक कर सकते हैं अपने मेन स्क्रीन पे। तो इस प्रकार से आप ई एस सी calibration कर सकते हैं। तो गाइज़ वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिए। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। So thank you for watching. इस प्रकार से इसका programming setup करने के बाद ये फ्लाइट हुआ मेरा hexacopter ड्रोन।